हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Gyanm के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया होंगे और आपकी आपके एग्जाम के लिए जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज की क्लास में मैं आपके लिए फिर लेकर आया हूं प्रीवियस ईयर के कुछ और अच्छे क्वेश्चन। तो आज देखेंगे कि हम जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं उन क्वेश्चन को आप कैसे जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सकते हैं और उन क्वेश्चनों के लिए बेस्ट अप्रोच क्या रह सकती है आपके लिए। चलिए, तो सबसे पहले तो मैं आपको एक इंफॉर्मेशन दे दूं कि Gyanm आपके लिए ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन, ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में क्लासेस आपके लिए अवेलेबल है आपके पंजाब एग्जाम्स को टारगेट करते हुए। ठीक है, जो भी आपके पंजाब गवर्नमेंट के एग्जाम होने वाले हैं उन्हीं एग्जाम्स को टारगेट करते हुए आपके लिए क्लासेस अवेलेबल हैं। अगर आपको कुछ भी डाउट है, क्वेरी है, तो आप nine double one seven three four three four three four, nine six four six triple eight three double seven इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। क्या बोला गया है? B and C working together take as many days as A alone take to do a work. If A and B working together complete the work in 15 days and C alone complete the work in 30 days, then in how many days will B alone complete the work? तो B अकेला कितनी देर में करेगा? देखो, सबसे पहले तो अगर हम बात करें, उसने क्या बोला है कि A जितना टाइम लेता है उतना ही टाइम आपका B और C लेते हैं। मतलब टाइम का रेशियो क्या है? वन रेशियो वन। अगर टाइम का रेशियो वन रेशियो वन है तो एफिशिएंसी का भी रेशियो क्या हो जाएगा आपका? वन रेशियो वन होगा, क्योंकि टाइम और एफिशिएंसी, टाइम और एफिशिएंसी दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। ठीक है, उसके बाद उसने क्या दिया कि A plus B मिलकर इस काम को 15 डेज में कंप्लीट करते हैं। C अकेला अगर जब करता है तो 30 डेज में कंप्लीट करता है, तो एलसीएम लेंगे तो 30 आ जाएगा। तो A के एफिशिएंसी, A प्लस B के एफिशिएंसी 2 और C के एफिशिएंसी क्या होगी? 1 होगी। और C के एफिशिएंसी यहां से क्या आ जाएगी आपकी? 1 आ जाएगी। अब देखो, अगर टोटल एफिशिएंसी की बात करें तो A plus B plus C की एफिशिएंसी क्या है? 3 है। A plus B plus C की एफिशिएंसी क्या है? 3। और जो A की एफिशिएंसी है वही आपकी B plus C की एफिशिएंसी है। तो यहां पे अगर मैं B प्लस C की जगह A पुट करना चाहूं तो A प्लस A क्या हो जाएगा? 2A किसके इक्वल? 3 के इक्वल। तो A की एफिशिएंसी क्या होगी आपकी? 3 बाई टू मतलब 1.5 होगी। A की एफिशिएंसी क्या आ गई आपकी? 1.5। ठीक है, अब A प्लस B की एफिशिएंसी क्या है? 2। A प्लस B की एफिशिएंसी क्या है? 2। अगर ये 1.5 है तो B की एफिशिएंसी क्या होगी? तो आप कहेंगे कि B की जो एफिशिएंसी है वो 0.5 होगी। जो B की एफिशिएंसी है वो 0.5 होगी। तो B कितना टाइम लेगा? 60 डिवाइड बाय 0.5, सॉरी टोटल वर्क क्या था? 30 था। 30 डिवाइड बाय 0.5।
और ये क्या आ जाएगा आपका 60 डेज आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? 60 डेज। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। उम्मीद करता हूं कि क्लियर होगा। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपके सामने है, क्या कह रहा है? Raman salary is 15% less than Ajay. दो लोग हैं, रमन और अजय। अब अगर मैं 15% की बात करूं, 15% की आप फ्रैक्शन वैल्यू भी बना सकते हैं जो 3/20 होगी, कि अगर अजय की सैलरी 20 है तो रमन की सैलरी उससे 3 कम होगी, 17 होगी। ठीक है, 3 कम होगी तो 17 होगी। By what percent is Ajay salary more than Raman salary? तो अजय की सैलरी कितनी ज्यादा है? 3, किससे? 17 से, इंटू 100। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये 1 पे डिवाइड करेगा क्योंकि 300 बाय 17 है, तो उसके बाद 13 बचेगा, उसके बाद 7 पे डिवाइड करेगा, मतलब 17 पॉइंट, उसके 19 111 बचेगा, उसके बाद 6 पे डिवाइड करेगा तो 17.65। ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या कह रहा है कि A ratio B, A ratio B क्या है? 5 रेशो 9। उसके बाद बी रेशो सी क्या है आपका? बी रेशो सी है 2 रेशो 3 और सी रेशो डी क्या है? 3 रेशो 5। सी रेशो डी क्या है? 3 रेशो 5। ठीक है, ए बी सी डी का रेशो कैलकुलेट करना है तो देखो सबसे पहले ए यहां है तो इन सबको मल्टीप्लाई कर लो, 5 into two ten, ten into three thirty, उसके बाद 18 इंटू थ्री फिफ्टी फोर, उसके बाद ये हो जाएगा 3 into three nine, nine into nine eighty one, और उसके बाद आपका हो जाएगा ये five into three fifteen, fifteen into nine one thirty five. सब में 3 का मल्टीपल है, डिवाइड कर दो 10, 18, 27 और 45। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। सिंगल स्टेप में आप कर सकते हैं। देखो कैसे होता है, जब ए यहां है तो इनको मल्टीप्लाई कर लो, फिर बी से बी के लिए बी से बी पर आएंगे, फिर नीचे की तरफ, फिर बी से सी, सी से सी, और फिर इन सबको मल्टीप्लाई कर लेंगे। ठीक है, सिंगल स्टेप में आप सॉल्व कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप करोगे तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी पड़ जाता है फिर आपके लिए। क्या कह रहा है, an item is sold for 10,400 cash और 4,000 cash down followed by 3 monthly installment of 2200 each. Find the rate of interest under the installment plan correctly to the two decimal place. क्या कह रहा है कि भाई एक आइटम आपका अगर आप कैश में लेते हैं तो 10,400 का है, कैश में लेते हैं तो 10,400 का है, और दूसरा क्या है कि आप 4,000 रुपए की डाउन पेमेंट कर दो, 4,000 की डाउन पेमेंट कर दो और उसके बाद तीन मंथली इंस्टॉलमेंट बना लो, तीन मंथली इंस्टॉलमेंट बना लो ऑफ रुपीज 2200 ईच। कितना? 2200 रुपए हर इंस्टॉलमेंट में आपको देने हैं। Find the rate of interest under the instalment plan. तो यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा वो हमें कैलकुलेट करना। देखिए ये क्वेश्चन है आपका एसआई का, ठीक है। अब देखिए अगर इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं, आपके पास 10,400 रुपए थे आइटम का प्रोडक्ट, आपने क्या किया 4,000 रुपए उसको कैश दे दिए, 4,000 रुपए कैश दे दिए, तो बाकी मतलब जो अमाउंट बचा 6400 रुपीज, आप उसकी इंस्टॉलमेंट बनाना चाहते हैं। आप 6400 रुपए की चाहते हैं कि आपकी इंस्टॉलमेंट बन जाए, 4000 रुपए आपने कैश दे दिए। तो दुकान वाले ने क्या किया, आपकी 2200 रुपए की तीन इंस्टॉलमेंट बना दी, तो मतलब आपने टोटल जो पैसा दिया वो 6600 रुपए दिया। टोटल जो पैसा दिया वो कितना दिया, 6600, 6600 रुपए। अगर इन दोनों के बीच का मैं इंटरेस्ट की बात करूं कि इंटरेस्ट आपने कितना दिया, तो आप कहेंगे कि मुझे यहां से जो इंटरेस्ट पड़ा वो 200 रुपीज का इंटरेस्ट पड़ा। जो इंटरेस्ट हुआ वो कितने का हुआ, 200 रुपीज का इंटरेस्ट हुआ, ठीक है। अब देखो तो यहां से आपका प्रिंसिपल क्या था, पहले महीने प्रिंसिपल था आपका 6400 रुपए। आपने इसमें से क्या किया, आपने इसमें से 2200 रुपए दे दिए। अगर मैं इसमें से 2200 रुपए माइनस कर देता हूं तो मेरे पास बचते हैं 4200 रुपए। दूसरे महीने का मेरा जो प्रिंसिपल होगा वो 4200 रुपए होगा। फिर मैंने इसमें से 2200 रुपए दे दिए तो अब मेरे पास कितना बचा, 2000। तो जो मेरा प्रिंसिपल होगा पहले महीने 6400 रुपए, फिर 4200 रुपए, फिर 2000 रुपए। टोटल अगर मैं बात करूं तो 12600 रुपए मेरा प्रिंसिपल बना। <coughs> तीन महीनों में 12600 रुपए मेरा प्रिंसिपल बना, जिसके ऊपर जो मैंने इंटरेस्ट दिया वो 200 रुपए दिया। कितने के ऊपर, 12600 के ऊपर, into rate of interest calculate करना है 1/12 डिवाइड बाय 100। ये 1/12 इसलिए किया है कि क्योंकि जो आपकी इंस्टॉलमेंट है वो मंथली है, जो आपकी इंस्टॉलमेंट है वो कैसी है, मंथली है। चलो करें सॉल्व इसको।
पहले तो आपकी टू जीरो से टू जीरो कैंसिल हो जाएगी, सिक्स से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी वन पे डिवाइड हो जाएगा और सिक्स इसको टू पे डिवाइड कर देगा, तो ये आपका बन गया चार सौ बटा इक्कीस, चार सौ बटा इक्कीस। तो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है आपका। पहले डिवाइड करेंगे, पहले तो वन पे डिवाइड करेगा, फिर बचेगा आपका नाइनटीन मतलब वन नाइनटी, फिर किस पे डिवाइड करेगा, नाइन पे डिवाइड करेगा, नाइन वन एटी नाइन मतलब नाइन, नाइन पे डिवाइड कर देगा तो नाइनटीन पॉइंट जीरो नाइन, क्योंकि जब नाइनटीन पे डिवाइड करोगे तो वन ही बचेगा, फिर जीरो और उसके बाद पांच के आसपास डिवाइड करेगा तो आपका क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखो इंस्टॉलमेंट वाले क्वेश्चन एसआई में आए तो आप इस कंसेप्ट से कर सकते हैं जब डाउन पेमेंट वाला क्वेश्चन आए, और सीआई का मैंने आपको लास्ट एसआई का भी मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था, कंपाउंड इंटरेस्ट का भी करवा दिया और सिंपल इंटरेस्ट का भी, ठीक है। क्या कह रहा था, selling price and the mark price of an item are fifty one hundred and sixty, fifty one K and sixty K. अगर सेलिंग प्राइस की बात करें तो ये फिफ्टी वन के है और मार्केट प्राइस की बात करें तो ये आपका सिक्सटी के है, ठीक है जी। Respectively, where K is a natural number, if the item is marked 60% above the cost price, और जो आपका मार्केट प्राइस है वो 60% ज्यादा है कॉस्ट प्राइस से, and a discount of 288 is given, find the profit percentage. Discount दिया गया 288 का। अब अगर मैं यहां से डिस्काउंट की बात करूं तो 9K का डिस्काउंट दिया गया जो कि 288 के इक्वल है। तो यहां से ये बताओ अगर मैं k की वैल्यू कैलकुलेट करूं तो 288 डिवाइड बाय 9 आ जाएगा। 9 से डिवाइड किया पहले 3 पे और फिर 2 पे, मतलब k की वैल्यू क्या है 32। तो ये बताओ 60 इंटू थर्टी टू ये तो आ गया आपका मार्केट प्राइस जो कि अपने आप में 160% था इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल, इसको 2 पे डिवाइड किया, 6 इंटू ट्वेल्व मतलब 1200 रुपए आपका क्या आ गया, सीपी आ गया। 1200 रुपए क्या आ गया आपका कॉस्ट प्राइस आ गया सेलिंग, ठीक है। अब हमने प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है तो उसके लिए सेलिंग प्राइस निकालनी। सेलिंग प्राइस कितना होगा आपका 51 इंटू थर्टी टू होगा। कितना होगा 51 इंटू थर्टी टू, मल्टीप्लाई कर लें ये 2 हो जाएगा, 5 into ten, ten plus three thirteen, carry one, five fifteen plus one sixteen, सोलह सौ बत्तीस रुपए। कितना सोलह सौ बत्तीस रुपए, ये आपका क्या हो गया सेलिंग प्राइस हो गया। अब ये बताओ 1200 रुपए की चीज को 1632 में बेचा तो प्रॉफिट हुआ कितने का, प्रॉफिट हुआ जी 432 रुपए का।
कितने के ऊपर? 1200 के ऊपर, 1200 रुपए के ऊपर इंटू हंड्रेड। ये टू जीरो से जी टू जीरो कैंसिल हो गई। अब 12 से डिवाइड करें, पहले तीन पे डिवाइड करेगा, 12 इंटू थ्री थर्टी सिक्स, बारह गुना तीन छत्तीस, कितना बचेगा सात, बहत्तर, फिर सिक्स पे, तो थर्टी सिक्स परसेंट ऑप्शन ए आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आई होप क्लियर होगा सबको। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्या कह रहा है? In an election between two candidates the winner got 300 votes more than the other candidate. If the total votes were casted is 5000, then find the percentage of votes casted in the favor of winner. तो विनर को कितने वोट मिले थे? देखो सीधा सा क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ सोचना ही नहीं। विनर और लूजर में जो टोटल वोट बटे थे वो 5000 थे। विनर और लूजर के बीच का जो डिफरेंस था वो 300 का था। अगर मैं दोनों इक्वेशंस को ऐड कर लूं तो जो विनर आएगा वो 5300 डिवाइड बाय 2 आ जाएगा, ठीक है। डिवाइड करेंगे, पहले 2 से डिवाइड करेगा, फिर 6 पे डिवाइड करेगा, फिर 5 पे, फिर 0 पे। मतलब विनर को 2650 वोट मिले थे। विनर को 2650 वोट मिले थे कितने में से? 5000 में से, गुना सौ। टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, इससे ये कैंसिल, पहले डिवाइड करेंगे तो 5 पे डिवाइड करेगा और फिर 3 पे डिवाइड करेगा। 53% ऑप्शन ए आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आई होप सबको क्लियर होगा। देखिए अगर हम बात करें आपके एग्जाम के लिए तो आपके एग्जाम में मैथ के सेक्शन से डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, बहुत बेसिक क्वेश्चन आते हैं। तो थोड़ा सा बस आप अपने बेसिक के ऊपर काम करो तो आप किसी भी क्वेश्चन को इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। क्या कह रहा है? Square of a number, natural number is 42 more than the number, find the number. तो साफ साफ नजर आ रहा है कि भाई ये तो सेवन, सेवन ही होगा, क्योंकि 7 का स्क्वायर क्या होता है 49, और ये अपने नंबर से कितना ज्यादा है, 42 ही ज्यादा है। ऑप्शन, ऐसे क्वेश्चन को तो ऑप्शन से उड़ा दो, देखते ही खत्म कर दोगे, इक्वेशन बनाने की जरूरत ही नहीं होती ऐसे क्वेश्चन में। चलिए जी next question. Renu score 54 marks out of 150 marks in a test and failed by 6 marks. कि भाई रेनू ने 54 स्कोर किया और वो 6 नंबरों से फेल हो गई, तो मतलब पास होने के लिए उसको टोटल कितने नंबर चाहिए थे? 54 प्लस 6, 60 मार्क्स चाहिए थे आउट ऑफ 150 इंटू 100। 50 से डिवाइड किया 2 और 3, 3 से डिवाइड करेंगे 20, 20 इंटू 2 40। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। 40% मार्क्स उसको पास होने के लिए चाहिए थे। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या कह रहा है? The average of 27 numbers is 14। कि फर्स्ट 27 नंबर्स का जो एवरेज है वो 14 है।
27 नंबर्स का जो एवरेज है वो 14 है and the average of first 14 number is 12, और जो पहले 14 नंबर है उनका एवरेज कितना दिया गया, 12 दिया गया। And the last 14 numbers of average is 18, और इनका कितना है, 18 है। इनका कितना है, 18 है। What is the 14th number? देखो यहां पे टोटल 28 नंबर है, ठीक है, तो एक नंबर मतलब हमारा यहां से बढ़ रहा है, तो जो रिपीट हो रहा है नंबर वही हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले तो इनको मल्टीप्लाई करते हैं, तो कितना होगा, seven into four twenty eight, carry two हो जाएगा आपका, eight plus seven fifteen, fifteen plus two seventeen, carry one, two plus one three, three seventy eight. इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये 168 आ जाएगा। 16 plus two sixteen minus two, two fifty six, two fifty six minus four, two fifty two, तो ये कितना बन गया, 10 12 कैरी 1 4। मतलब अगर हम इन 28 नंबर्स की बात करें तो इन 28 नंबर्स का जो सम है वो 420 है। कितना है, 420 है, 420 है। और जो 27 नंबर्स थे उनका कितना था, 378। मतलब जो एक नंबर आपका रिपीट हुआ तो वो कितना था, इनके बीच का डिफरेंस लो तो 42 आपका आंसर होगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिंप्लीफिकेशन का है। देखो इस टाइप की जब सिंप्लीफिकेशन आती है ना, उसको स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे सोल्व करते चलो और ऊपर की नीचे से सोल्व करो, ऊपर बढ़ेंगे। देखो three minus one by four, four into three twelve, twelve में से वन गया कितना, इलेवन, इलेवन बाय फोर, तो ये कितना हो जाएगा, 4 ऊपर चला जाएगा और 11 नीचे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद 11 इंटू टू ट्वेंटी टू, twenty two minus twelve कितना हो जाएगा, ten by eleven, ten by eleven, तो 11 ऊपर चला जाएगा और नीचे ये आपका 10 आ गया। देखो 22 प्लस 10 32 डिवाइड बाय 10, और 32 डिवाइड बाय 10 को आप लिख सकते हो 16 बाय 5, और इसको हम लिख सकते हैं 3 1 बाय 5, 3 1 बाय 5, मतलब ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ऑप्शन सी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास में जितने भी क्वेश्चन हमने किए हैं वो आप लोगों को क्लियर होंगे। अगर कोई भी डाउट आता है किसी भी तरह का तो आप अपना हर डाउट हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, आपके हर डाउट को सोल्व किया जाएगा ताकि आपका एग्जाम क्लियर करने में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आप सबको क्लियर होगा। तो मिलते हैं जल्दी ही कुछ और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए take care, thank you so much, all the best.